पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स बहुत अच्छी नहीं है, स्पेशली let's say अंग्रेजी बहुत अच्छी नहीं है। क्या सुबह से शाम अंग्रेजी चलती है?
ये बहुत बड़ी मिथ है।
आपने ये डिसाइड किया कि मैं तो कॉलेज छोड़ूंगा और मैं सीए पे फोकस करूंगा।
लेकिन इसके पीछे जो बॉटम लाइन है ना, वो है one word called exposure,
How do you equate coaching versus self studies? किसका पलड़ा भारी है?
कि दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट है।
तो क्या यही वो सीक्रेट है हर बार बिना फेल हुए एग्जाम पास करने का?
I think कि this played a major role. <laughs>
ये एक बहुत लंबी मैराथन है और आप जीतोगे अपनी लाइफ में। तो क्या चैलेंज की तरह लिया आपने उसको और उसको आपने कहा कि ये सीखना है यार?
अगर हम ये एक्सपेक्ट करें कि बॉस हमको सिखा देगा, कोई नहीं सिखाएगा, सब कुछ ऑन the job होने वाला है और आपको एफर्ट करना पड़ेगा कुछ भी सीखना है तो।
क्या होता मानो नहीं हो पाता big 4 में आपका? आपको क्या लगता है, is this the end of the road? Hello everybody, this is CA Nitin Soni here. दोस्तों, I am really excited yet again today क्योंकि आज एक खास मेहमान, एक खास गेस्ट है हमारे साथ। The person that I have today is going to enlighten you with his knowledge and experience. आज की बातचीत इतनी मजेदार, इतनी एनरिचिंग होने वाली है कि अगर आप डायरी और पेन लेके भी बैठे तो मैं कहूंगा कि गलती नहीं करेंगे। I would highly recommend कि अभी आप चाहें तो पॉज कर दें वीडियो को, डायरी नोटपैड लेके बैठ जाए, because I would really want you to make a lot of notes and gain a lot of clarity during this conversation. The man that I have here with me today is none other than CA Archit Agarwal. एक ऐसे शख्स जिनके पास 10 साल से ज्यादा का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है। Big 4 में इन्होंने काम किया है। He is the founder of an upskilling platform called Thinking Bridge. जो ये गैप रह जाता है प्रोफेशनल्स का कि एक थ्योरेटिकल नॉलेज जो पढ़ाई करी और प्रैक्टिकल नॉलेज जो रियल लाइफ में चाहिए, जॉब में चाहिए, करियर में चाहिए, उस गैप को फिल करने के लिए he has started this initiative called Thinking Bridge. I have none other than CA Archit Agarwal. Archit, welcome to the program.
Thank you so much, Nitin Bhai, for the lovely introduction, and I'm equally excited to be a part of this conversation.
Thank you so very much. हम बहुत समय से चाहते थे कि आप आए। I've seen your videos and you have a solid LinkedIn profile. और बहुत जिस तरीके का आप काम कर रहे हैं, this is very very amazing. I am really looking forward to this conversation, so thank you very much.
Same here.
तो अर्चित, अपन बात करते हैं आपके स्कूलिंग की। आप मुझे ये बताओ कि स्कूल में आप कैसे स्टूडेंट थे? मतलब एक होता है बहुत अबव एवरेज स्टूडियस जिसको पढ़ाई में खूब इंटरेस्ट है, एक होता है जो बहुत ज्यादा स्पोर्ट्स में है या फन मजाक मस्ती में है, वो एवरेज स्टूडेंट है। आप कैसे स्टूडेंट थे?
तो मैं दोनों तरफ बहुत बैलेंस था।
अच्छा।
बेसिकली जैसे होता है कि भाई middle class, upper middle class घरों में कि भाई फैमिली का फोकस होता है कि मदर फादर का कि भाई मस्ती तो कर ले लेकिन एग्ज़ाम में नंबर अच्छे आने चाहिए।
हम्म
तो जब एग्ज़ाम्स आते थे तो एग्ज़ाम्स की तरफ सीरियस हो जाया करते थे, जब कोई स्पोर्ट इवेंट होता था तो स्पोर्ट्स में भी बहुत एक्टिव रहते थे।
हम्म हम्म हम्म
तो बचपन से टचवुड फिट बहुत रहा हूँ, तो इसलिए स्पोर्ट्स में भी एक्टिव था और साथ ही साथ एकेडमिक्स भी हमेशा से स्ट्रांग रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
और जैसे जैसे वो जो वो वाली क्लास होती है ना, 10th के बोर्ड, 12th के बोर्ड, जैसे जैसे वो पास है तो सारा फोकस फिर एकेडमिक्स की तरफ जाता गया और मार्क्स की तरफ जाता गया।
हाँ हाँ हाँ। तो कैसे आए आपके 12th के मार्क्स?
12th में I got about 94%।
94%। Wow, that's awesome. Okay,
लेकिन 94 के बावजूद भी वो जो एक सपना होता है सारे कॉमर्स स्टूडेंट्स का कि SRCC, वो होता है 96 के ऊपर जाके।
SRCC।
और आजकल तो मैंने सुना है कि शायद 99 100 पे जाके कट ऑफ आ रही है, तो
<laughs> ठीक बात है। तो वो सपना तो पूरा नहीं हुआ।
वो सपना पूरा नहीं हुआ। <laughs>
मतलब this is absolutely shocking कि अगर मतलब आपके 94% मार्क्स आ रहे हैं, भाई मेरे नहीं आए कभी, तो भी आप SRCC में नहीं जा पाओगे। तो उस वक्त क्या दिल टूट गया कि यार क्या इतना पढ़े भी 94 भी आए और SRCC में भी नहीं जाए, अब क्या बेकार, क्या दिल टूटा या?
बिल्कुल, एक बार के लिए तो ये लगा कि भाई एक एम लिया था कि शायद SRCC में हो जाए, लेकिन फिर ये था कि भाई आगे पूरा करियर पड़ा हुआ है और 12th में कोई अटेम्प्ट जैसी चीज़ नहीं होती।
हाँ। हम्म।
जो हमारे CA profession में अटेम्प्ट की बात करते हैं ना, हमेशा मैं उसी से रिलेट करता हूँ।
<laughs> ठीक बात है।
तो क्या 12th में हमने कभी अटेम्प्ट की बात करी?
ठीक बात है।
नहीं करी। नहीं हुआ कोई बात नहीं, कुछ और करेंगे।
नहीं करी। ठीक बात है।
तो ऐसा था
तो ऐसा था। तो SRCC में जब नहीं हुआ तो क्या पहले से क्लियर था कि भाई CA करना है, या फिर 12th करने के बाद ये डिसाइड किया कि भाई अब CA करना है?
जी।
ये डिसीजन कब हुआ लाइफ में?
सो बेसिकली इसके पीछे एक कहानी है।
हम्म।
इसके पीछे की कहानी है कि 11th class में मैंने साइंस ऑप्ट कर ली थी फॉर 2 मंथ्स, क्योंकि 10th में अगेन अच्छे मार्क्स थे।
अच्छा, ओके।
तो ये था कि भाई जब तक रिजल्ट आता है बोर्ड्स में, 10th में तब हमारा CGPA चलता था तो वही 90s में थी, तो मार्क्स अच्छे थे, तो साइंस ऑप्ट कर ली, क्योंकि स्कूल्स में बताया जाता है ना कि ए ग्रेड स्टूडेंट साइंस लेगा, बी ग्रेड वाला कॉमर्स लेगा, उसके बाद जो रहेगा वो आर्ट्स की तरफ जाएंगे, ऐसा हमको बताया जाता था।
10th के भी बता दो परसेंटेज फिर। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> जी।
तो साइंस ऑप्ट कर ली थी। तो फिर घर वालों को ये हुआ कि भाई अगर ये भी कॉमर्स में चले गया, because I have an elder sibling, तो मेरी सिस्टर है, उसने भी साइंस ऑप्ट करके इंजीनियरिंग एंड MBA किया, एंड मेरे फादर की CA practice थी।
okay. ओके। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि भाई अगर तू भी चले गया साइंस की तरफ तो हमारी घर की दुकान कौन संभालेगा।
<laughs> ठीक बात है।
तो फिर मेरा ब्रेन वॉश करा गया कि भाई ऐसा नहीं है कि साइंस में ही अच्छा करियर बन सकता है, कॉमर्स में भी अच्छा करियर बनेगा। तो 11th class से थोड़ा ब्रेन वॉश करा गया कि भाई CA की तरफ देखो और chartered accountancy is a good course, commerce लो और 12th के बाद CA की तरफ मूव करने का सोचना।
Right right.
तो वहाँ
अच्छा, तो फिर वहां वो 11th में ये क्लैरिटी आ गई, तो फिर साइंस छोड़ के आप कॉमर्स में आए।
yes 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 yes
और मजेदार बात यह कि आपने वहां भी फिर झंडे गाड़े और अबव 90% मार्क्स आपके आए।
yes
Very nice. तो क्या उसके बाद then you took admission in CA post 12th?
yes. So 12th के बाद मैंने कॉलेज में भी ज्वाइन किया था, 2-3 महीने कॉलेज में मस्ती करी।
अच्छा अच्छा
तो नॉर्थ कैंपस में भी 1-2 कॉलेजेस में हो गया था, रामजस वगैरह में हो गया था, साउथ कैंपस के भगत सिंह वगैरह में हो गया था।
अच्छा। हम्म
तो मैं भगत सिंह गया, 1-2 महीने वहाँ पे मस्ती मारी।
हम्म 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 हम्म
फिर मेरे साथ कुछ ऐसे स्कूल फ्रेंड्स भी थे और कुछ ऐसे कॉलेज फ्रेंड्स थे जो SRCC तक ड्रॉप आउट करके CA की तरफ जा रहे थे।
अच्छा।
तो फिर मेरे को ये रियलाइज़ हुआ कि भाई अगर बहुत अच्छा कॉलेज आपका नहीं है, although these are very good colleges, लेकिन उस टाइम पे ये था कि अगर SRCC नहीं है और SRCC वाले भी हमारे साथ ड्रॉप करके CA कर रहे हैं, तो let's see कि भी अगर डायरेक्टली CA में जाते हैं और अच्छी articleship वगैरह मिलती है तो क्या 3 साल यहाँ पे इन्वेस्ट करने चाहिए या नहीं करने चाहिए। तो वहाँ पे वो डिसीजन लिया कि भाई ये 3 साल छोड़ते हैं कॉलेज के और अच्छी जगहों पे एक्सपीरियंस लेंगे articleship वगैरह का और डायरेक्टली CA करने जाते हैं।
नहीं करना मुझे। हाँ। वेल, ये this is quite debatable, क्योंकि मैं अभी recently I went for a session in SRCC। मैंने वहां पे एक सेशन दिया और वहां पर बहुत सारे बच्चे मेरे पास आए ये पूछने के लिए कि सर एक बात बताओ, यहाँ हम ये सुनते हैं फ्रॉम टीचर्स एंड एवरीबॉडी कि भाई SRCC में हो, forget about everything else, focus on SRCC studies and focus on the placements eventually from SRCC। अगर आपका CA का ड्रीम भी है तो एक बार के लिए उसको छोड़ो because you are part of SRCC। But on the other side एक ऐसा सेगमेंट है जो ये कहता है कि भाई college even if it is SRCC is not that important, आप अपनी CA पर फोकस करो। तो this is quite debatable I feel. तो आपने ये डिसाइड किया कि मैं तो कॉलेज छोड़ूंगा और मैं CA पे फोकस करूंगा।
I think इसके पीछे जो बॉटम लाइन है ना, वो है वन वर्ड कॉल्ड एक्सपोजर।
राइट।
अगर आपका एक्सपोजर कॉलेज के बिना भी अच्छा रहता है, अच्छा हो सकता है, then you can skip college according to me.
Right.
अगर आपका स्कूलिंग में अच्छा एक्सपोजर रहा है, अगर आपको ये कॉन्फिडेंस है कि मैं CA में अपनी जर्नी में चाहे articleship की है, चाहे स्टडीज़ की है, चाहे पोस्ट क्वालिफिकेशन है, पहले 5 साल अपने करियर के अच्छा एक्सपोजर गेन करके दुनिया पूरी देख सकता हूँ, तो आप कॉलेज स्किप करिए।
जी। हाँ।
लेकिन I would strongly advise कि अगर वो एक्सपोजर हमको प्रीवियसली अच्छा नहीं मिल पाया है और CA में भी बहुत कम लोगों को वो एक्सपोजर अच्छा मिलेगा, तो अगर अच्छा कॉलेज हमको मिलता है तो स्किप नहीं करना चाहिए। It is all about exposure.
That's a very, very nicely, I think very nicely put. It's all about exposure. इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो एक डिबेट है कि कॉलेज करूं, अच्छा कॉलेज करूं या CA करूं या कौन किसको, which one should I choose over the other, I think it's as per Archit the bottom line is exposure, and I think very very nicely put. तो फिर आप पहुंच गए CA में और I am sure failure कुछ फेल, भाई मैं फेल हुआ, लगभग मैं जिससे बात करता हूं कहता भाई मैं फेल हुआ, आप बताओ।
लकीली मैं फेल तो नहीं हुआ कभी, लेकिन रैंक भी नहीं आई। बोथ ग्रुप्स हर अटेम्प्ट के निकलते गए फर्स्ट अटेम्प्ट में।
तो आप CA में फेल नहीं हुए, इसका मंत्र मैं जानूंगा आपसे कि उसका क्या तरीका है कि कैसे हम CA बिना फेल हुए पास कर सकते हैं।
CA में फेल नहीं हुआ,
तो रैंक नहीं आई आप कह रहे?
रैंक नहीं आई, लेकिन कुछ सब्जेक्ट्स में 40 नंबर जरूर आए, तो बिल्कुल एकदम बॉटम लाइन पे भी पास होते हुए मैंने एक्सपीरियंस किया है।
That's amazing. तो ये बताओ अर्चित की कोचिंग ली आपने
कोचिंग ली, बिल्कुल ली।
क्या? How do you equate coaching versus self studies? किसका पलड़ा भारी है? या ये बैलेंस चाहिए, इस बारे में क्या कहना चाहते हो?
मेरा ये सोचना था जो मेरे लिए काम किया हमेशा कि दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट है।
अच्छा,
कोचिंग आपको वो फर्स्ट हेजिटेशन निकाल देती है कि भाई पहली बार मैं कोई सब्जेक्ट को उठा रहा हूँ जिसके बारे में मेरे को कुछ भी नहीं पता है, वो कोई एक बार पूरा पढ़वा देता है तो मेरे को समझ आता है अच्छा भाई डायरेक्ट टैक्सेशन में ये काम होता है, ऑडिट में अच्छा ये चीज़ें पढ़ाई जाती है, ऐसे होता है।
ठीक बात है।
एक बार किसी ने वो हैंड होल्डिंग करके, हैंड होल्ड आपको करके अच्छी तरह आपको पढ़ा दिया, उसके बाद आपको सेल्फ स्टडी करनी है।
राइट।
दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट है। और सेल्फ स्टडी में भी कम से कम आपको 2-3 बार अपने हाथ से सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना पड़ेगा, रिवाइज करना पड़ेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं समझता हूं कि सीए एग्जाम्स को क्रैक करने का मंत्रा है, हर लेवल पे मैंने प्रैक्टिस किया, that is कि आपको हर पेपर, हर एग्जाम एनवायरनमेंट में कम से कम 2-3 बार कमरा बंद करके 3 घंटे प्रैक्टिस करना है। 2 से
बॉटम लाइन, ये मैं आपको पॉज कर रहा हूं, लेकिन ये सुनकर के मुझे इतना सुकून मिल रहा है आपकी बात को सुन के। भाई एक बात बताओ, एग्जामिनर किस चीज का टेस्ट ले रहा है? इस चीज का कि आपके दिमाग में क्या है, या इस चीज का कि आप पेपर पे क्या उतार सकते हो? वो टेस्ट इस चीज का ले रहा है कि आप पेपर पे क्या उतार सकते हो। आप कहते हो मैंने सब पढ़ा, 10 बार रिवीजन किया, मेरे दिमाग में सब कुछ है। होगा तुम्हारे दिमाग में, पेपर पे उतार पाए? नहीं उतार पाए। अगर नहीं उतार पाए तो फेल हो जाओगे। और यह है सीक्रेट, ध्यान से समझो दोस्तों, it's about working in an exam environment, locking yourself for 3 hours and taking the paper in your hand and doing it practically exactly like in an exam environment. और देखो पूरा पेपर कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे।
एग्जैक्टली,
आप ये चेक करो कि आप कितने आंसर सही से दे पा रहे हो। So I think that's really amazingly put. तो ये सीक्रेट है, मतलब ये एक सीक्रेट दे रहे हो आप।
राइट। और इसके लिए मैं समझता हूँ किसी टीचर के पास आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई मॉक टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। जो icai के मॉक टेस्ट पेपर हैं, प्रीवियस अटेम्प्ट पेपर हैं, उन्हीं को हर सब्जेक्ट के 2-2 3-3 आप पूरे प्रैक्टिस करो। 3 घंटे के एग्जाम एनवायरनमेंट में देखो कि आप पूरा पेपर कर पा रहे हो, सजेस्टेड आंसर्स उसको चेक करो कि कितने नंबर आपके आते हैं। हमारे टाइम पे एक कॉस्टिंग का पेपर होता था जो बहुत लेंदी आता था। मैं ये समझता हूँ अगर मैंने वो 3 बार उसको प्रैक्टिस ना करा होता, 3 एग्जाम उसके ना दिए होते, तो मैं कभी उसको 100 नंबर का अटेम्प्ट ही नहीं कर सकता था। मैक्सिमम लोग 100 नंबर का पेपर अटेम्प्ट ही नहीं कर पाते थे।
नहीं कर पाते, नहीं कर पाते, that's practically true. और तो क्या यही वो सीक्रेट है हर बार बिना फेल हुए एग्जाम पास करने का?
I think this played a major role. <laughs>
<laughs> So you hear it right from Archit कि this was one of the biggest things that he did, the game changer strategy. अगर आप नहीं फॉलो कर रहे हो इसको तो लिख लो, रिआइटरेट कर रहा हूं मैं भी and our guest as well, that you have to do mock test in an exam environment. Test इस बात का नहीं है कि आपको क्या आता है, इस बात का है कि आप क्या लिख पाते हो। तो आप ने आपने फाउंडेशन सीपीटी क्लियर किया, आपने इंटरमीडिएट क्लियर किया, फाइनल में आप पहुंच गए, तो क्या दोनों ग्रुप्स एक साथ निकाले?
बिल्कुल, दोनों ग्रुप्स एक साथ निकल गए थे, इंटरमीडिएट के भी और फाइनल के भी।
क्या बात है, क्या बात है। तो उसके बाद I am sure your father must have been very happy.
Yes, मतलब वो तो हर Chartered Accountant की लाइफ में I think कि वो जो मोमेंट होता है जिस दिन आप वो पास पास लिखा हुआ देखते हैं, मतलब मेरे को ध्यान है कि जब आप रिजल्ट ओपन करते हैं ना तो और कोई नंबर दिखाई भी नहीं देते आपको, 2 मिनट तक खाली वो दो शब्द दिखाई देते हैं, पास एंड पास। और उसके बाद आप वो सही में एक्सपीरियंस करेंगे अपनी लाइफ में खुशी के आंसू, अपने पेरेंट्स के भी और अपने भी, जो खाली हमने movies में देखा है।
No doubt about it, no doubt about it, absolutely agree. I remember my time जब स्क्रीन पे वो पास आया था तो भैया वो मोमेंट जो था, because you actually work hard for it, you put your heart and soul into studies and giving exams, और जब वो होता है ना तो बात आपकी सही है कि लिटरली खुशी के आंसू निकल जाते हैं, वो एक मोमेंट होता है।
Right. Right. राइट.
तो उसके बाद मतलब स्टडीज करते करते क्या ये क्लैरिटी आ गई थी लाइफ में कि भाई मैं सीए बन के जॉब करूंगा या मैं सीए बन के प्रैक्टिस करूंगा? फादर की आपके प्रैक्टिस थी कि मैं प्रैक्टिस करूंगा या मैं बिजनेस करूंगा, ये क्लैरिटी थी या नहीं थी when you were clearing your CA?
So सबसे पहली चीज की एक क्लैरिटी थी कि अपनी प्रैक्टिस में तब जाना है जब पूरी दुनिया देख ली जाए, एक अगेन अच्छा एक्सपोजर ले लिया जाए कि समझ आ जाए कि काम ऐसे होता है, because this is a profession, this is not a business.
True,
And profession में आपको अपनी काबिलियत पहले बनानी पड़ेगी।
true,
तो हमेशा से एम ये था कि भाई अच्छी जगहों से ट्रेनिंग लेनी है, चीज़ें सीखनी है, वर्ल्ड क्लास एक्सपोजर लेना है।
ठीक है,
तो फर्स्ट एम्बिशन और एम ये था कि भाई big 4 में articleship अगर हो जाए तो उससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता।
ठीक बात है, राइट। तो क्या हुआ फिर big 4 में हुआ?
तो सो इंटरमीडिएट भी प्रिपेयर करते हुए यही था कि भाई बोथ ग्रुप्स निकालना है फर्स्ट अटेम्प्ट में, तभी big 4 में articleship मिलती है, वरना तो articleship भी नहीं मिलती।
हाँ,
तो लकीली बोथ ग्रुप्स निकले और हमारा एक 4 फ्रेंड्स का ग्रुप था।
हम्म
मैं हमेशा अपने सेशन में भी बताता हूँ कि हमें पता था कि भाई सीवी भेजने का big 4 में एक तरीका होता है, एचआरस को ईमेल करी जाती है या फिर रेफरेंसेस के थ्रू मूव करा जाता है या फिर करियर पोर्टल्स पे अप्लाई करा जाता है।
हम्म जी,
उस टाइम पे लिंक्डइन वगैरह नहीं होते थे।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन फिर भी हमने क्या किया, जिस दिन इंटरमीडिएट का रिजल्ट आया था हम 4 लोग अपना सीवी का प्रिंट निकाल के साइबर सिटी चले गए।
हम्म
यहाँ गुड़गांव में साइबर सिटी है जहाँ पे सारे बड़े फर्म्स के ऑफिसेज होते थे।
हम्म बिल्कुल,
हम अपना प्रिंट निकाल के हर ऑफिस में फिजिकल सीवी दे के आए।
हम्म,
वो कंपनी जहाँ पे हमको जाना था, जिन फर्म्स में हमको जाना था, वो देख के आए, पूरा एक्सपीरियंस करके आए। तो जब वहां जाके देखा कि भाई ये बड़े बड़े ऑफिसेज हैं, इस तरीके से लोग ड्रेसअप होके यहाँ पे आते हैं, इस तरीके से बात करते हैं, तो मोटिवेशन 10 टाइम्स इंक्रीज हो गई कि अब तो यहीं जाना है।
एब्सोल्युटली, वाओ,
साथ ही साथ हमने ये इंश्योर किया, चाहे हम अपना सीवी जो है वो रिसेप्शन पे दे के आए, लेकिन वहाँ हम दे के आए रिसेप्शनिस्ट को, चाहे वहाँ पे जो हमको एचआर मिली, एक फर्म में I think kpmg थी, वो हमको लिफ्ट में kpmg के पार्टनर मिल गए थे क्योंकि उन्होंने कार्ड लगाया हुआ था, kpmg का एक्सेस कार्ड।
Right.
तो हमने बिल्कुल शर्म नहीं करी, हमने उनको बोला कि सर ये हमारा कैंडिडेचर है, we have qualified this time and these are our marks and we are really inclined to seek articleship in your firm in the audit department.
Right.
And he took our CV, उन्होंने कहा ठीक है मैं देखता हूँ। तो आपको ये नहीं पता कि कौन सी चीज़ आपके लिए काम करेगी, लेकिन आपको एफर्ट ज़रूर हर तरफ से करना है।
Very nice. I mean, that's really commendable. That's really commendable. कौन करता है?
राइट।
हेजिटेशन से ही बाहर नहीं आते, इस घबराहट से ही बाहर नहीं आते। सही कह रहा हूं ना? इस घबराहट से बाहर नहीं आते। अब इन्होंने क्या किया? I mean, look at the confidence, it's so impressive कि आपके जब रिजल्ट आए और आपको दिख गया कि मैंने बोथ ग्रुप पास कर लिया, मेरा विजन है big 4 में जाने का, तो मैंने निकाला प्रिंट आउट अपने सीवी का और आप पहुंच गए सीधा बिग फोर्स। आपने you reach there, आप लिफ्ट में गए, आप उस एनवायरनमेंट को फील कर रहे हो, you are giving that indication to your subconscious mind that I belong here, right?
Right.
कि I belong here, और आप अपना सीवी दे रहे हो। ये नहीं सुना मैंने किसी से। ये this was actually unique and this was very gutsy, I would say, and very very confident step. तो आपने और आपके चारों दोस्त जो आप तीनों दोस्त जो आप कह रहे हैं कि
और हम चारों का big 4 में हुआ और उनमें से एक पर्सन ऐसे थे गाइस, एक ये भी बहुत बड़ा मिथ है कि अब तो चलो आर्टिकलशिप शायद न्यू कोर्स में दो ग्रुप्स के बाद ही क्लियर हो सकती है।
क्या बात है,
उस टाइम पे ये था कि एक ग्रुप में किसी की आर्टिकलशिप big 4 में नहीं लगती थी, ऐसा मिथ होता था। तो हम चार दोस्तों में एक पर्सन ऐसे थे जिनका सिर्फ सिंगल ग्रुप क्लियर था, and because of our efforts, our strong efforts, he got articleship in EY।
that's brilliant, that absolutely brilliant, kudos to that individual as well.
तो
तो इसका मतलब यह है कि big 4 में आर्टिकलशिप के लिए रैंक नहीं हो तो भी आपकी आर्टिकलशिप हो जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये मिथ है कि ये रैंक चाहिए।
रैंक क्या, मैंने तो एक ग्रुप वाला एग्जाम्पल भी दिया कि एक ग्रुप भी क्लियर हो खाली तब भी हो जाती थी।
तो ये रिआइटरेशन I hope record करके, पॉज करके वापस जाके दोबारा सुन लेना इस बात को कि अगर रैंक नहीं है तो भी हो जाएगा, और अगर दोनों ग्रुप क्लियर एक साथ नहीं है तो भी आपके पास अपॉर्चुनिटी है big 4 में जाने की। चलो यहां पर एक बात और करते हैं। आप big 4 में गए, अगर आपने मान लो big 4 में नहीं जाते आप तो क्या होता, उससे क्या होता? मान लो नहीं हो पाता big 4 में आपका, तो क्या आपको क्या लगता है, is this the end of the road?
बिल्कुल भी नहीं, जैसे एसआरसीसी में नहीं हुआ वैसे और ऑल्टरनेटिव्स निकलेंगे।
हाँ।
तो big 4 में नहीं होता तो बहुत सारी बुटीक फर्म्स हैं, टॉप 6 फर्म्स हैं, टॉप 20 फर्म्स हैं, firms like SS Kothari, firms like JC Bhalla, firms like BDO, RSM, वहाँ से शुरुआत करेंगे।
हम्म हम्म hmm हम्म हम्म
कितने सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स अपने पास आते हैं जो कहते हैं कि सर big 4 में अभी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पा रही मेरे को।
हम्म
तो मैंने कहा कि भाई मैं रिक्रूटमेंट कराता हूँ टॉप 20 फर्म्स में भी, और वहां से मेरे को कंप्लेंट ये आती है कि आप जो बंदा भेजते हो ना अर्चित, 6 महीने में वो छोड़ के big 4 चले जाता है।
हम्म
उसके पीछे रीजन ये है कि जैसे ही आप किसी और फर्म से शुरुआत करते हो, टॉप 20 फर्म, बुटीक फर्म, और वहां पे चीजें जाके सीखते हो, एक्सपोजर गेन करते हो, तो अपने आप टॉप फर्म आपको 6 महीने में उठा के ले जाती है।
ट्रू।
तो आपको नेक्स्ट बेस्ट अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव ढूंढना है। हमारा करियर अगले 40 साल का है, तो don't restrict yourself कि भाई हमारा शुरुआत में अगर big 4 में नहीं हो पा रहा तो हमारा कुछ नहीं हो सकता। 6 महीने रुको, 1 साल रुको, जिस ड्रीम कंपनी में आप जाना चाहते हो आप अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे वहां पे पहुंचोगे।
दोस्तों ये सच है, ये बात सच है। रैंक नहीं आई फर्क नहीं पड़ता, दोनों ग्रुप एक साथ क्लियर नहीं हुए फर्क नहीं पड़ता, big 4 में नहीं हुए फर्क नहीं पड़ता। ये एक बहुत लंबी मैराथन है और आप जीतोगे अपनी लाइफ में। मेरी ना रैंक आई थी, ना मैंने बोथ ग्रुप एक साथ क्लियर किए थे और ना ही मैंने big 4 में आर्टिकलशिप करी। I am more than content with where my life is right now. And understand कि ये सारे मिथ्स होते हैं और इन सेशंस का यही पर्पस है कि ये मिथ्स आपके दिमाग से निकले and you gain clarity.
और एक और मिथ है इसमें, एक और मिथ है कि नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स बहुत पूछे जाते हैं, क्या अटेम्प्ट सही में मैटर करने वाले हैं जॉब के लिए? इस पे भी मैं क्लैरिफाई कर दूं, आपका अटेम्प्ट गाइस सिर्फ मैटर करेगा आपकी फर्स्ट जॉब के लिए। अगर फर्स्ट जॉब में आपको वो ड्रीम जॉब नहीं भी मिल रही है तो जैसे हमने बताया कि भाई आप कहीं और से नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव से शुरू करो, 6 महीने बाद कोई आपसे अटेम्प्ट पर पूछने ही नहीं वाला। आपने आगे जाके क्या सीखा है, क्या एक्सपीरियंस गेन किया, सिर्फ उसके अराउंड बात होती है। आपने भी बहुत सारे इंटरव्यूज लिए होंगे नितिन भाई, आपको पता है कि एक बार हमारा करियर शुरुआत होती है हमारे करियर की, उसके बाद सिर्फ एक्सपीरियंस की बात होती है, कोई अटेम्प्ट नहीं पूछता।
There is no doubt about that. कोई नहीं पूछेगा नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स। तो ये जो घबराहट रहती है ना दिल में कि यार इतने नंबर ऑफ अटेम्प्ट लग गए, ये होगा वो होगा, ये तब तक ही चलता है जब तक आप सीए कर रहे हो।
राइट,
सिर्फ जो फेल हो रहा है वो पास वाले से पूछ रहा है, पास वाला फेल वाले से पूछ रहा है, या मैक्सिमम आपकी पहली जॉब तक ये रिस्ट्रिक्टेड है, उसके बाद कोई नहीं पूछेगा कितने अटेम्प्ट लगे। Bottom line, are you a CA or not, ये बॉटम लाइन है।
right,
So I am so glad कि आपने ये मिथ भी क्लियर कर दिया माइंड में। चलिए वापस आते हैं, आप आर्टिकलशिप में गए और आपने तो कौन सी फर्म में आपने आर्टिकलशिप की थी?
deloitte से करी मैंने।
deloitte से आपने आर्टिकलशिप करी, तो कैसा था एक्सपीरियंस?
अच्छा एक्सपीरियंस था। और क्या था कि बचपन से एकेडमिक्स वगैरह अच्छे रहे थे, तो थोड़ा एक कॉन्फिडेंस था कि भाई हमको सब चीज़ें आती हैं, क्या ही दिक्कत आएगी, जैसे अभी तक सारी चीज़ें करते गए वैसे कंपनी में जाके भी कर लेंगे। लेकिन टू our surprise, पहले दिन जाके हमने देखा, फर्स्ट डे जाके क्लाइंट पे देखा कि भाई वहाँ पे तो एक मैजिक हो रहा है, लोग लैपटॉप पे एक्सेल ऐसे चला रहे हैं कि आप जितने में समझने की कोशिश करते हो उतने में तो उनकी शीट बन के तैयार हो जाती है। It is literally magic. मतलब आप जाके टॉप फर्म्स में एक बार एक्सपीरियंस करेंगे कि वहाँ पे काम कैसे हो रहा है, तो किसी भी बिगनर के लिए ये होगा कि भाई यहाँ तो कुछ जादू हो रहा है। तो वहाँ जाके ये चीज़ रियलाइज हुई कि यार जो चीज़ें हमने अभी तक पढ़ी और जिस तरीके से यहाँ पे काम हो रहा है वो तो बहुत मिसमैच है उसमें, ये तो किसी ने बताया ही नहीं कि इस तरीके से काम होता है। ऑडिट तो हमने खाली थ्योरी में पढ़ा है, लिख लिख के उसमें पागल हो जाया करते थे हम एग्जाम में, और इस तरीके से ऑडिट होता है ये तो किसी ने आज तक बताया ही नहीं।
और एक्सेल तो कहीं टच ही नहीं किया था, कोई ट्रेनिंग नहीं।
एक्सेल की कोई ट्रेनिंग नहीं, और जो आईटीटी वगैरह होती थी वो आपको पता ही है क्या होती थी icai की।
बिल्कुल बिल्कुल,
तो वहाँ जाके ये चीज़ रियलाइज हुई कि जैसे एक्चुअल में रियल वर्ल्ड में काम होता है और जो हमको हमारे करिकुलम्स वगैरह में पढ़ाया जाता है, I am not saying कि खाली सीए करिकुलम, कोई से भी करिकुलम्स हो कॉलेजेस के, उसमें एक गैप है, क्योंकि हमारी studies are exam oriented, but how the things actually move in the real world that is very dynamic, that is changing on a day to day basis.
एग्जैक्टली ट्रू, बिल्कुल Correct.
तो वो प्रैक्टिकल नॉलेज जो है वो मेरे को मिसिंग दिखी इन our curriculum, और लेटर ऑन मैंने इसी गैप पे काम करने का सोचा भी।
बहुत ही सही आपने ये बात बताई कि there is a huge difference. हम जो पढ़ रहे हैं वो हम पढ़ रहे हैं थ्योरेटिकल पढ़ रहे हैं या for I'll be very honest, exam pass करने के माइंडसेट से पढ़ रहे हैं।
करेक्ट।
और जब आप एक प्रैक्टिकल एनवायरनमेंट में जाते हो और वहां जिस तरीके से वो चीजें हो रही हैं, and specially you touched on this Excel part, the same thing happened with me when I was working in Macquarie. तो इस ऑस्ट्रेलियन इन्वेस्टमेंट बैंक में मैंने कुछ समय काम किया था दोस्तों। उस वक्त I was shocked at how they were using Excel. वो जो फॉर्मुलाज लगा रहे हैं, जिस तरीके से काम कर रहे हैं, जिस तरीके से सब चीजें मैनेज हो रही हैं, it was absolutely completely alien to me. ये इस वो अलग है। और उसी एक्सपोजर की बात कर रहे हैं Archit. This is known as exposure, that you gain that exposure in your life, you equip yourself with that knowledge and with that exposure. तो क्या चैलेंज की तरह लिया आपने उसको और उसको आपने कहा कि ये सीखना है यार, ये तो
बिल्कुल बिल्कुल। तो हमने अपने सीनियर्स की उंगली पकड़ ली, जो सीनियर आर्टिकल होते थे, भैया दीदी करके हमने कहा कि आप सिखाओ हमको, क्योंकि ये बात भी हमको समझ आनी चाहिए गाइस, हमको कोई बैठ के सिखाने नहीं वाला है कहीं पे भी, कोई भी चीज़, चाहे आप जॉब में जा रहे हैं चाहे आर्टिकलशिप में जा रहे हैं, अगर हम ये एक्सपेक्ट करें कि बॉस हमको सिखा देगा, कोई नहीं सिखाएगा, सब कुछ ऑन the job होने वाला है और आपको एफर्ट करना पड़ेगा कुछ भी सीखना है तो।
हाँ जी जी, कोई नहीं सिखाने वाला, ट्रू, करेक्ट,
और articleship is the best time जब हम पूछ सकते हैं।
ठीक।
सीए बनने के बाद तो एक ईगो आ जाता है कि भाई अब कैसे पूछें, अब तो Chartered Accountant है और लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि ये चीज़ आती होगी।
और लोग भी एक्सपेक्ट करते हैं कि भाई तू सीए, तुझे आता होगा ये सब तो।
बिल्कुल,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो वो एक ऐसा पीरियड है आर्टिकलशिप का when you can equip yourself with that knowledge, it's very nice.
हाँ, right
तो और कुछ बताना चाहोगे आप आर्टिकलशिप के एक्सपीरियंस के बारे में? कुछ और ऐसे एक्सपीरियंस हुए जो मे बी क्लाइंट के साथ इंटरेक्शन है या प्रेजेंटेशन है या कुछ चैलेंजेस हैं, आर्टिकलशिप के साथ पढ़ाई को मैनेज करना है, उसके बारे में क्या कहना चाहोगे?
राइट राइट। देखो आर्टिकलशिप ऐसा पीरियड है, जैसे deloitte में तो it is your college life, CS के लिए articleship is your college life. मेरे जैसे वहाँ पे 200 आर्टिकल थे, वो जो आप नेटवर्क बनाओगे, वो जो आप दोस्ती बनाओगे उस टाइम पे, that is going to stay with you for your life time.
और वो बहुत ज़रूरी है आगे जाके। यही आपके कलीग्स आज 10 साल हो गए अपन को, और आज वो लोग सब सीनियर मैनेजर हैं, कुछ कुछ डायरेक्टर बन गए हैं। They are the best network. कोई किसी फर्म में है, कोई किसी एमएनसी में है, तो वो आपको ज़रूर से बनाना है। और साथ ही साथ जो क्लाइंट्स हैं उनके साथ जितना हम इंटरेक्ट करेंगे उतना ज़्यादा सीखेंगे। आर्टिकलशिप आपको वो अपॉर्चुनिटी दे रहा है, स्पेशली हमारी फील्ड में इतनी छोटी एज में 18, 19, 20 साल की उम्र में आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है to interact with the top management of the client. कभी कभी सीएफओ, सीईओ के साथ भी इंटरेक्शन होती है।
True.
तो वो जाके हम जब सीखते हैं, जब अपने पार्टनर्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं, तो that is one knowledge जो सिर्फ हमारा प्रोफेशन हमको ऑफर करता है।
Absolutely, absolutely.
तो
तो ये एक बड़ा ही unique point I would say, और इसको मिस नहीं करना चाहिए।
right
Lot of people don't take their articleship seriously.
right
ये मिस नहीं करना चाहिए, उसमें आप बहुत कुछ सीखते हो।
right
absolutely अर्चित। तो आर्टिकलशिप आपने करी, आप सीए क्लियर हुए, और करने के बाद फिर क्या प्लान क्या था? Like you wanted to continue in corporate या पापा की फर्म आपका इंतजार कर रही थी, तो उसके बारे में क्या सोचा फिर?
right right. तो एक चीज़ तो माइंड में ज़रूर से थी कि लॉन्ग टर्म में अगर प्रोफेशनल वर्क ही करना है तो सारा काम सीखने के बाद, एक्सपोजर गेन करने के बाद अपने लिए काम करा जाए, that would be something which will provide much more satisfaction, ऐसा माइंड में था।
तो लॉन्ग टर्म जॉब करने का इरादा नहीं था?
लॉन्ग टर्म जॉब करने का अगर अपनी ही फील्ड में रहना है तो इरादा नहीं था, है ना।
अच्छा।
तो यही था कि भाई चीज़ें समझते हैं और फिर अपने लिए इम्प्लीमेंट करेंगे। तो पोस्ट क्वालिफिकेशन 2016 की बात है कि तब जीएसटी की हवा बनी हुई थी कि जीएसटी आने ही वाला है, आने ही वाला है।
जी।
तो तब मैंने सोचा कि भाई अब ऑडिट से जीएसटी में माइग्रेट करा जाए और जीएसटी की अच्छी नॉलेज गेन करी जाए और फिर अपने लिए इम्प्लीमेंट करा जाए।
ठीक है। राइट। हम्म
तो एक मैं टाइम सेट करके गया था कि एक साल लगाऊंगा, सब कुछ एक साल में सीखूंगा, अच्छा नेटवर्क भी बिल्ड करूंगा और एक साल के बाद अपनी प्रैक्टिस की तरफ मूव कर लेंगे और उस चीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे।
हम्म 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 हम्म।
तो मैंने अगेन जीएसटी में अप्लाई किया और जैसे आपने एक्सेल की स्टोरी बताई तो मेरे को एक और स्टोरी याद आ गई अपने जीएसटी के इंटरव्यू में।
हाँ जी।
तो जैसे ही मैंने जीएसटी में अप्लाई किया तो वहाँ पे जो मैनेजर थे और डायरेक्टर थे, दो लोग इंटरव्यू लेने आए।
हाँ।
एक दो उन्होंने जीएसटी के सवाल पूछे बेसिक, और उन्होंने पूछा एक्सेल, अर्चित आपको एक्सेल आता है क्या?
हम्म हम्म
तो शायद उन्होंने देखा नहीं था कि मैंने आर्टिकलशिप वगैरह भी ऑडिट वगैरह में करी है। मैंने कहा बिल्कुल आता है सर, है ना। तो उन्होंने कहा कि भाई आप ये 4-5 कमांड्स हैं, वी लुकअप, पिवट वगैरह, ये डेटा उन्होंने दिया मेरे को लैपटॉप पे और कहा कि मैं आपको आधा घंटा देता हूँ, आप ये अप्लाई करके दिखाओ, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
और साथ में वो माउस वगैरह लेके आए।
हम्म।
तो मैंने कहा कि सर पहली बात तो माउस की ज़रूरत नहीं है, और आधा घंटा 30 मिनट्स उन्होंने दिए, लेकिन वो 4 कमांड मैंने 30 सेकेंड्स में अप्लाई करके उनके सामने रख दी।
जरूरत नहीं है। हम्म हम्म
और लिटरली मेरे को साइट याद है, मैं वहाँ पे बैठा हुआ था और मैनेजर खड़े हुए थे।
हम्म।
उन्होंने कहा कि अर्चित मेरे को ये ज़रा कंट्रोल सेट करके दिखाना आपने अप्लाई कैसे किया। <laughs> तो this is the impression which you can give to the interviewer if you have those skills.
<laughs> Absolutely, this is amazing, This is amazing.
तो
तो समझ रहे हैं ना दोस्तों, ये चीजें हैं, इसे कहते हैं प्रैक्टिकल एक्सपोजर। और ये जब इंटरेस्ट ही नहीं होगा तो आप डेवलप नहीं कर सकते। तो इसलिए इंटरेस्ट भी डेवलप करना है और प्रैक्टिकल पकड़ भी बनानी है। और हमेशा से मेरा ये मानना है कि Excel, when I run a business right now, and in my business I spend a lot of time on Excel and Google spreadsheets, looking at reports, looking at the data, analyzing the data, all of this, advanced formulas, all of this still continues. मतलब सालों बाद भी यही चल रहा है। तो इसको आप नजरअंदाज नहीं कर सकते, और स्पेशली आफ्टर ये इतना बढ़िया उन्होंने एग्जाम्पल बताया, उसके बाद तो बिल्कुल नहीं। तो फिर आगे क्या हुआ? फिर आप जीएसटी की तरफ मुड़े आप
फिर जीएसटी की तरफ गए, जीएसटी के बारे में सीखा और जैसे मैंने कहा कि एक साल का होराइजन में लेके गया था, तो 365th day was my last working day.
365th day. <laughs> अच्छा जी
Yes, और उससे 2 महीने पहले मैंने रेजिग्नेशन डाला था।
जी,
बहुत अच्छे दोस्त वहाँ पे बनाए, सारी चीज़ें गेन करी, बहुत सारे क्लाइंट्स पे जीएसटी इम्प्लीमेंट करवाया और फिर अपनी प्रैक्टिस की तरफ अपन ने मूव करने का सोचा।
मतलब प्रॉपर रेजिग्नेशन दिया, प्रॉपर नोटिस पीरियड दिया, रिलेशनशिप को रुइन नहीं किया, और फिर आप आगे बढ़े।
यस, बिल्कुल। आज भी है पार्टनर्स के साथ, डायरेक्टर्स के साथ आज भी है और आज भी हम कुछ ना कुछ चीज़ें डिस्कस करते रहते हैं around law, around the clients.
आज भी है बिल्कुल। अक्सर मैं यहाँ पर एक चीज़ हाईलाइट करना चाहता हूँ कि अक्सर मैं देखता हूँ कि लोग एक कंपनी में काम करके जब उसको छोड़ने का वक्त आता है तो ऐसा सोचते हैं कि पता नहीं सामने वाला क्या सोचेगा, पता नहीं ये क्या होगा, पता नहीं, मतलब इतने ख्याली पुलाव उनके दिमाग में एक डर बैठ जाता है। Sometimes they don't give proper notice period, sometimes they don't give proper resignation, और वो परवाह नहीं करते कि ऐसा करना is it's I mean it's gonna be very bad in the long term. आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, आपके पास एक रिलेशनशिप भी बिल्ड होनी चाहिए कि कल को अगर वापस आना चाहो तो दरवाजे खुले हो, या अगर वो आपको कहीं और रेफर करना चाहे तो आप कर सको। तो इस बात को हमेशा ध्यान रखना, if you are leaving a company going to some other company, proper resignation दो with lot of dignity and respect and serve your notice period and then move on. ये एक इंपॉर्टेंट बात है जिससे मैं स्पेसिफिकली मेंशन कर रहा हूं because I have observed a lot of people not taking it seriously. तो उसके बाद फिर आपने 365 दिन के बाद आपने एक रेजिग्नेशन डाला और फिर आगे की कहानी क्या, कैसे लाइफ आपकी बढ़ी है?
Right. तो अलॉन्ग विद the practice एक हमेशा से जो deloitte में मैंने एक गैप की बात करी कि ये चीज़ हमेशा से माइंड में थी कि भाई जो ये गैप है between the theory and the practical world, इस पर कोई काम नहीं कर रहा है, इस पर काम करना चाहिए। ये चीज़ हमेशा से दिमाग में बनी हुई थी। तो 2019 में ये सोचा कि अब एक काम करते हैं, एक मॉड्यूल बनाते हैं अराउंड प्रैक्टिकल स्किल्स, जो चीज़ें आज तक सीखी हैं उसकी हैंड्स ऑन ट्रेनिंग प्रोवाइड करने का ट्राई करते हैं। तो मैंने 30 घंटे का एक ऑडिट का मॉड्यूल बनाया जिसमें जैसे फर्म्स में काम होता है, proper client documents, work papers, auditing procedures, hands on training के लिए पूरे वो क्लाइंट डिलीवरेबल्स बनाते हुए एक प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड मॉड्यूल बनाया और 500 लोगों को मैंने 2019 में ऑफलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करी। बहुत सारे कॉलेजेस में सेमिनार ली, SRCC में पहुंच नहीं पाए थे लेकिन वहां जाके सेमिनार ली ज़रूर से, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने वहां से एनरोल किया।
Nice.
Chartered accountancy के बहुत सारे स्टूडेंट्स आए, क्वालिफाइड प्रोफेशनल्स आए, उन सबको मैंने ट्रेन किया अराउंड 500 लोगों को 4-5 महीने में, और फिर उनको प्लेस कराने में हेल्प किया in the top firms. The feedback which I got from all these people was so amazing कि भाई हमको इतनी इन डेप्थ क्लैरिटी मिली अबाउट the field, हमको पता ही नहीं था कि ऑडिट की फील्ड में इस तरीके से काम होता है और हम ऐसे टॉप फर्म्स की तरफ जा सकते हैं।
Right.
तो number 1, they got the clarity, and number 2, जब उनको वो उनके पास वो प्रैक्टिकल नॉलेज थी, प्रैक्टिकल स्किल्स थी, तो जब वो इंटरव्यू देने गए and they were competing with the people who are just having the theoretical knowledge, तो interviewer gave that advantage to that person और उनको वो एज मिली ओवर अदर्स कि हाँ भाई तेरे को तो वो काम पहले से करना आता है जिसके लिए मैं तेरे को ढूंढ रहा हूँ। तो recruiter hired that person immediately.
True. Correct. वो एक एज मिल गया।
Right.
इसको थोड़ा एक्सप्लोर करते हैं, ये क्या गैप है, what exactly is this gap, कि जिस गैप को आपने फिल करने की कोशिश की, will of course explore किया आपने, फिर क्या किया, बट वो गैप क्या है, what is this gap exactly?
So exactly as I mention कि भाई जो काम हमको कराया जाएगा in the industry, in the company, वो काम अगर हमें पहले से बताया जाए और हमको उसके लिए ट्रेन करा जाए तो हमारे पास वो प्रैक्टिकल नॉलेज होगी about the field in which we want to make the career. For example, हमने ऑडिट और टैक्स की बात करी, हमारे दो कोर फील्ड CS की बात करते हैं, तो हमको हमारे एग्जाम करिकुलम में ऑडिट पढ़ाया जाता है एज अ थ्योरी सब्जेक्ट और टैक्स पढ़ाया जाता है as a practical subject. Real life में बिल्कुल उल्टा है, ऑडिट is completely practical और टैक्स में मैक्सिमम थ्योरी होती है, ड्राफ्टिंग होती है और एडवाइजरी होती है।
True.
तो वो चीज अगर आपको पहले से आती होगी तो आपको पता होगा कि भाई आपका इंटरेस्ट किधर लाया करता है, आपको ऑडिट में करियर बनाना है, आपको टैक्स में करियर बनाना है, आपको वैल्यूएशंस की तरफ जाना है।
Ji
हमारे टाइम पे कोई बताने वाला ही नहीं था, हमें पता ही नहीं था इतने सारे ऑप्शंस भी हैं, इस तरीके से काम होता है।
ji. Right.
4-5 साल लग गए ये डिसाइड करने में कि हमारा इंटरेस्ट किधर लाया करता है।
और सेकेंडली, अगर मेरे पास वो प्रैक्टिकल नॉलेज होगी तो मैं ऐसे कॉन्फिडेंस के साथ जाता हूँ इंटरव्यू में, मैं इंटरव्यूअर को बता के आता हूँ कि भाई आप पूछो मुझसे जो पूछना है, आप चाहे करवा के देख लो।
ठीक।
I know how to perform the substantive testing, I know how to perform the assertion wise testing, I know how each and every audit procedure is applied, whether in the fixed asset area, cash and bank area. I know how the documentation is done, I know the difference between materiality, performance materiality. हर जब मैं टेक्निकल टर्म उसको बताता हूं और साथ में वो क्रॉस क्वेश्चन करता है तो मैं उसको ये दिखा पाता हूं कि मेरे को प्रैक्टिकली वो चीज़ करनी आती है। तो उससे इंटरव्यूअर को समझ आ जाता है कि भाई ये रिसोर्स ऐसी है who have the practical knowledge और ये मेरा काम कर सकती है।
और अर्चित, क्या when is the right time to take this training? Just before articleship, when you are trying to get into a company for articleship, या post qualification?
Right. सो जब भी आप अपना करियर शुरू करने वाले हैं, चाहे कॉलेज के लास्ट ईयर में, चाहे articleship शुरू करने से जस्ट पहले, चाहे क्वालिफिकेशन के जस्ट बाद, तीनों टाइप के स्टूडेंट्स मेरे पास आते हैं, BCom graduates, qualified chartered accountants and the people who are going to pursue their articleship. तीनों टाइप के लोग जब भी अपना करियर शुरू करने वाले हैं ये कोर्स कर सकते हैं। अब इसमें एक चीज और होती है कि मान लीजिए articleship हमारी मिड साइज फर्म से हुई, स्मॉल फर्म से हुई, जहां पे हमको उतना अच्छा एक्सपोजर नहीं मिला। बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर हमसे खाली वाउचिंग वेरिफिकेशन करवाई गई, हम खाली वो इनवॉइसेस ही चेक करते रह गए, हमने सारी चीज़ें खाली सुनी थी, सब्सटैंटिव टेस्टिंग वगैरह, वर्क पेपर वगैरह, लेकिन कभी बनाने का मौका नहीं मिला। तो वो एक्सपोजर आप articleship के बाद गेन करो ताकि आपको पोस्ट क्वालिफिकेशन वो दिक्कत ना आए।
Correct.
बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको अपना करियर माइग्रेट करना होता है कि भाई मेरे को ऑडिट से टैक्स में जाना है, मेरे को एफडीडी की तरफ जाना है, मेरे को मैनेजमेंट कंसल्टिंग की तरफ जाना है, उसके बारे में नहीं पता है, लेकिन इंटरव्यूअर तो एक्सपेक्ट करता है ना कि आप अगर किसी प्रोफेशन, किसी एक लाइन में जाना चाहते हो तो उसके बारे में आपको पता तो हो। You are a qualified chartered accountant, आपके पास वो थ्योरेटिकल स्किल्स भी होनी चाहिए और प्रैक्टिकल स्किल्स भी होनी चाहिए, तो वहां पे ये चीज काम आती है। तो ये ट्रेनिंग्स जो हैं आपको हर लेवल पे काम आएंगी, आप चाहे articleship में जा रहे हो, चाहे पोस्ट क्वालिफिकेशन जा रहे
एब्सोल्युटली. और एक चीज और इसके, I mean this is absolutely very very important what you mention. इसके अलावा आप सॉफ्ट स्किल्स को कैसे देखते हो? क्योंकि मैं जैसे बहुत से सुनता हूं कि अंग्रेजी बहुत अच्छी नहीं आती, या बहुत कॉन्फिडेंट नहीं हो, बहुत प्रेजेंटेशन स्किल्स बहुत अच्छी नहीं है, पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स बहुत अच्छी नहीं है, स्पेशली let's say अंग्रेजी बहुत अच्छी नहीं है, तो फिर तो क्या ही करियर बनेगा। इस पर आप क्या कहना चाहते हो? आपने big 4 में काम किया है, क्या सुबह से शाम अंग्रेजी चलती है?
हो। राइट।
ये सबसे बड़ा मिथ है नितिन भाई। मैं आपको बताऊं कि 90% of the time big four हो चाहे क्लाइंट प्लेस हो, आप अपनी रीजनल लैंग्वेजेस में ही बात कर रहे होते हो। खाली वो कुछ आपकी क्लाइंट कॉल होंगी या फॉर्मल प्रेजेंटेशन होंगी या इंटरव्यू होगा, वहाँ पे आप 100% इंग्लिश में बात कर रहे हो। और वहाँ पे भी एक्सपेक्टेशन इतनी सी होती है कि आप अपनी बात बस कन्वे कर पाओ सामने वाले को। कम्युनिकेशन का मतलब यही है, ये नहीं है कि आपकी भाई फ्लुएंसी इंग्लिश की बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपकी प्रोनाउंसिएशन एकदम परफेक्ट होनी चाहिए, आपकी वोकैबुलरी बहुत अच्छी होनी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम इंग्लिश का एग्जाम देने नहीं जा रहे हैं, ये बहुत बड़ी मिथ है।
Correct, correct.
आप अपनी बात कन्वे कर पाओ, that is the only expectation. अगर if I rate out of 5, अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स 3 भी हैं तो that is more than sufficient. तो
3 is more than sufficient is the verdict given by Archit right now. समझ रहे हैं आप, big 4 में काम किया है और अच्छे अच्छे इंटरनेशनल क्लाइंट्स तक को हैंडल किया है, और वो इंसान आपको ये कॉन्फर्मेशन दे रहा है, ये कॉन्फिडेंस दे रहा है कि भैया चाहे आप कहीं भी काम करो, ऑन फ्लोर तो आप अपनी भाषा में ही बात करोगे ना। आज हम भी तो जो ये बातचीत कर रहे हैं अपनी भाषा में बातचीत कर रहे हैं। Of course we are using some English words, बस ये करना है आपको। या आपको अंग्रेजी चाहिए या इंटरव्यू में ये दिखाने के लिए, और वो भी इंग्लिश में क्यों आपसे इंटरव्यू ले रहे हैं, वो ये जज कर रहे हैं कि भाई हिंदी तो तुझे आती ही होगी, अपनी रीजनल लैंग्वेज तो आती ही होगी, तो ये बता दे कि कल को हमारे क्लाइंट से बात करेगा तो इंग्लिश में कर पाएगा, कोई प्रेजेंटेशन स्किल्स होगी तो बस वो ये चेक कर रहे हैं। तो उसमें भी एक कहते हैं ना वर्किंग नॉलेज कि आप बस बात कर सको, उतनी जरूरत है। अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी हैं, of course there'll be an added advantage. अगर आपकी public speaking skills, communication skills, presentation skills बहुत अच्छी हैं, there'll be an added advantage. But in case नहीं है तो ये मत सोचना कि अंडर कॉन्फिडेंट नहीं होना, वो is just a part of the game, it's not the entire game altogether.
एक पॉइंट और है इसमें मैं ऐड करता हूँ कि आप देखेंगे जितने सीनियर पार्टनर्स हैं in all the big four, they are in the age group of 50 and 60। Maximum partners की एजुकेशन तक हिंदी मीडियम में हुई है। अब ये कितना बड़ा स्टैटिस्टिक है कि वो हिंदी मीडियम से आज टॉप क्लाइंट्स को हैंडल कर रहे हैं, और आज हम सोचते हैं कि भाई इंग्लिश ही सब कुछ है, हम कैसे बिना इंग्लिश के वहाँ पे पहुँचेंगे, हमारी इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं है। भाई वो हिंदी मीडियम वाले लोग आज पार्टनर बने हैं, उन्होंने भी सीखा है, हम क्यों नहीं सीख सकते?
ये कितनी क्लैरिटी नहीं दे रहा। I mean, मुझे बड़ी खुशी हो रही है जब मैं ये सब सुन रहा हूं, एंड I am hoping कि जब आप ये बात इस वक्त सुन रहे होंगे, you'll be getting a lot of clarity, yes और नो? सो ये clarity, that's the purpose of this interactions, कि आपको क्लैरिटी पाएं जो प्रैक्टिकल लाइफ में, कंपनीज में, बिग फोर्स में या प्रोफेशनल लाइफ में रियल टाइम पे क्या चल रहा है। तो भाई ये एक बड़ी बात है जो इन्होंने कही, और अर्चित ये वाकई आपने बहुत अच्छा पॉइंट बताया। मैंने ये पहली बार सुना है ऐसा कि लोग कहते हैं, मगर इस खूबसूरती के साथ प्रैक्टिकली आपने जो ये बात बताई कि बड़े बड़े जो पार्टनर्स भी हैं वो हिंदी मीडियम से पढ़ के आए हैं। और ये भी बात सही है कि सीए एक डिस्टेंस है, मतलब कोर्स है, मतलब ऐसा नहीं कि आप रेगुलर एमबीए टाइप कोई क्लासेस कर, it's understandable कि शायद आप उतने कम्युनिकेशन स्किल्स में या सॉफ्ट स्किल्स में उतने एक्सपर्ट ना हो। It's very nicely put.
एक पॉइंट और है सर यहाँ पे कि on the contrary communication skills भले ही आपसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड ना हो, लेकिन आपकी टेक्निकल कोर नॉलेज वो ज़रूर आपसे एक्सपेक्टेड है कि भाई उसमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए।
जी जी। क्योंकि आप सीए हो। Correct.
CA is considered an expert in the every society कि भाई अगर आप टैक्सेशन का काम करते हो तो भाई आप टैक्सेशन में आपसे अच्छी एडवाइजरी कोई नहीं दे सकता। अगर आप ऑडिटिंग करते हो तो आपके सामने चाहे अंबानी जी आके अपनी बुक्स ऑडिट करवाएं तो आपकी एकदम A1 quality का ऑडिट आप करके दोगे। तो this is something कि भाई आपसे टेक्निकल एक्सपर्टीज और हार्ड स्किल्स पे जो हम हमेशा फोकस करने की बात करता हूँ, that is one thing which is expected by each and every one. Communication skills फिर भी उतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेड नहीं होती और पूरी दुनिया खाली कम्युनिकेशन स्किल्स की बात करती है।
Correct, I absolutely agree with you. अच्छा, एक बात बताओ, आपने big 4 में काम किया है और अब आप अपना काम कर रहे हैं, you are dealing with a lot of people, meet a lot of people, you have vast experience. बहुत सारे ऐसे प्रोफेशनल्स हैं जो उतना ग्रो नहीं करते और कुछ प्रोफेशनल्स हैं जो बड़ी स्पीड से ग्रो करते हैं। क्या कहना चाहोगे, what is that difference?
तो मैंने अभी कल ही एक वीडियो बनाई थी इस पे और मैंने उसमें सैलरीज बताई थी, क्योंकि बहुत सारे लोगों का आजकल ये आता है कि सर हमारी जो स्टार्टिंग सैलरीज है ना, आपको पता होगा शायद अभी कि icai ने कैंपस में भी मिनिमम पैकेज 9 लाख रुपीस कर दिया है फॉर क्वालिफाइड सीए।
हाँ
बट सबका सवाल यही होता है कि सर 9 लाख रुपीस, इतनी मेहनत हमने करी, 5-6 साल हमने मिनिमम लगाए हैं इस प्रोफेशन में, 10-10 साल भी लग जाते हैं और डिप्रेशन से भी होके गुजरना पड़ता है, उसके बाद सर 9 लाख रुपए मिलेंगे, वो भी कैंपस में, ऑफ कैंपस तो उतने भी नहीं मिलते कई बार।
हाँ, इन हैंड 50, 60, 70 हजार रुपये आ रहे हैं। हाँ।
तो मैं हमेशा ये बताता हूँ, उनको एक एग्जाम्पल देता हूँ कि किसी लॉयर से बात करना, उनके स्टार्टिंग पैकेजेस कितने थे। एवरेज लॉयर्स के स्टार्टिंग पैकेजेस 15-20 हज़ार से वो करियर अपना शुरू करते हैं, and after good practice for 15-20 years they are even charging 5 lakh rupees per hearing, 10 lakh rupees per hearing. तो किसी भी प्रोफेशन को आपको उनकी स्टार्टिंग सैलरी से जज नहीं करना चाहिए, आप हमेशा उसकी ग्रोथ साइकिल देखो। 5 साल बाद ये प्रोफेशन आपको इतना कुछ ऑफर करेगा, provided you perform well and provided you have the required skills. अगर आपके पास रिक्वायर्ड स्किल्स हैं जो इंडस्ट्री में चाहिए और आप अच्छा परफॉर्म करते हो अपनी कंपनी में, 5 साल में आपका पैकेज मल्टीप्लाई होता जाएगा।
ट्रू,
आज 10 साल बाद मेरे जितने कलीग्स हैं कम से कम 40-50 लाख का उनका पैकेज है, और ये आपको बीकॉम के बाद इमीडिएटली उतना नहीं मिल पाएगा, 5 साल के बाद नहीं मिल पाएगा जितना हमारे प्रोफेशन में ग्रोथ होती है।
बिल्कुल
तो you have to see this profession in the long term.
correct. I mean, that's again very, very nice clarity that you have given to a lot of people. और जो हम बात कर रहे थे डिफरेंस की, कि कोई वाकई 50 लाख के पैकेज पे पहुंचता है, 1 करोड़ के पैकेज पे पहुंचता है, कोई नहीं पहुंचता, कई लोग स्ट्रगल करते रह जाते हैं अपनी प्रैक्टिस में भी और अपने जॉब में भी। तो वो what is the differentiating factor कि वो क्या चीजें रहती है जो वो डिफरेंस क्रिएट करती है कि कोई सक्सेस हो रहा है, क्वालिफिकेशन सेम है, कोई सक्सेस हो रहा है, कोई नहीं हो रहा, तो उस पर क्या कहना चाहोगे?
हाँ, राइट राइट राइट। तो इसमें भी अगेन यही पार्ट है कि जब आप कोई ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करते हैं तो वहां पे आप एक तो आपको ये इंश्योर करना है कि मैं अपना 100% दूं और आगे से बहुत सारी चीज़ें सीखूं। एंड नंबर 2, आपको एसोसिएट होना है with the top firms of the world, चाहे वो MNCs हों चाहे टॉप ब्रांड नेम्स हो। आपको ये एम्बिशन रखना पड़ेगा कि मैं जितनी अच्छे से अच्छी कंपनी में जा सकता हूँ वहाँ जाऊँ, क्योंकि पैकेजेस हमेशा आपको अच्छे वहीं पे मिलेंगे in the job sector I am talking about.
Correct.
Practice की कहानी पूरी अलग है, but if I am talking about the job sector, तो आपको एक कोशिश हमेशा करनी है कि मैं बड़े से बड़े ब्रांड नेम्स के साथ एसोसिएट हूँ। अगर वो आप एक एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लेंगे तो हाँ, आपका एक टॉप लाइन हिट कर सकता है कि भाई मैं अगर ज़्यादा अच्छी फर्म्स में नहीं पहुंच पाता हूँ और मैं उतना ग्रो नहीं कर पाता, मैं उतनी चीज़ें नहीं सीख पाता, अगर मैं स्पेशलाइज अपने एरिया में नहीं कर पाता, तो हाँ मैं 25-30 लाख पे जाके रिस्ट्रिक्ट हो जाऊंगा। But if you want to achieve those 1 crore 2 crore package, तो आपको अपने डोमेन में बेस्ट बनना पड़ेगा, जिसको हम स्पेशलाइजेशन की बात करते हैं। अब चाहे आप MNCs के CFOs देखें, चाहे टैक्स हेड्स देखें, चाहे आप कंसल्टेंसी फर्म्स के पार्टनर्स देखें, तो they are specialist in their domain. अगर मैं ऑडिट के पार्टनर की बात करूं, टैक्सेशन के पार्टनर की बात करूं, तो टैक्स के पार्टनर को टैक्स के अलावा कुछ नहीं आता, लेकिन उसको टैक्स ऐसा आता है कि भाई वो लिटिगेशन भी हैंडल कर सकता है, वो टॉप से टॉप एडवाइजरी भी हैंडल कर सकता है, इसलिए उसका 1.5-2 करोड़ का पैकेज है। तो स्पेशलाइजेशन is the key. आपको एक लाइन चूज करके उसमें एक्सपर्ट बनना पड़ेगा और ग्रो करना पड़ेगा, और ग्रोथ होगी with the top brand names. Practice की कहानी अलग रहेगी, बट जॉब सेक्टर में you have to find the good brand names and you have to pick one field to specialize if you want to achieve that top level of packages.
True. And how important is networking for a professional?
Yes, networking तो मतलब ऐसी चीज है कि भाई if you have the right people associated with you, तो वो आपको ऐसी जगहों पे रेफर करेंगे, ऐसी अपॉर्चुनिटीज आपके सामने लाके रखेंगे जो आपको फास्ट ग्रोथ में बहुत हेल्प करेगी। अगर मेरा एक साइकिल चल रहा है, अगर मैं एक पोजीशन पे हूँ, तो जैसे ही आप किसी एक कंपनी से दूसरी कंपनी में शिफ्ट करते हैं तो आपको डबल प्रमोशन मिलता है। इसको डबल प्रमोशन कहते हैं इन the industry language. एक तो आपको हाइक मिलता है मोर देन 25% और दूसरा आपको सीनियर डेजिग्नेशन मिल जाती है। अगर आप मैनेजर हैं तो आप सीनियर मैनेजर पे जाके अप्लाई करते हैं। तो वो आपका तभी हो पाएगा if you have the right network, क्योंकि सीनियर रोल्स पे आपकी जॉब मोस्टली नेटवर्क के थ्रू लगेंगी।
Correct. And in order to build that network, how important is a platform like LinkedIn?
आज के टाइम पे तो it is the best platform, लेकिन लिंक्डइन भी ऐसे काम नहीं करेगा कि हम उठा के अगर पार्टनर्स को एक मैसेज भेज दें कि sir please refer us, ma'am please refer us. You बिल्कुल, you have to build that relationship, you have to nurture it, और टाइम आने पे वो रिलेशनशिप आपके लिए काम करेगी।
Spamming तो कोई पसंद नहीं करेगा।
और साथ में मैं हमेशा ये एडवाइस करता हूँ कि भाई 1% का एक्सपेक्टेशन रेशियो रखो। अगर हम 100 लोगों से कांटेक्ट करेंगे तो एक रिप्लाई करेगा। 100 लोगों के लिए हम काम करेंगे तो ये एक्सपेक्ट करो कि हाँ एक हमारी मदद कर देगा। तो पहले खुद आगे से हेल्प करने की सोचो और फिर 1% का एक्सपेक्टेशन रखो।
एब्सोल्युटली दोस्तों, यही हमने शायद लास्ट इंटरव्यू में भी बात की थी। आपने अगर ध्यान से प्रीवियस सेशन आपको याद हो, जिसमें हमारे गेस्ट ने कहा था कि LinkedIn is a game changer platform for professionals including CA professionals. उन्होंने बताया था कि किस तरीके से she was able to grow in her career because of the power of LinkedIn. और अभी भी इस बात को आपको क्लैरिटी मिली होगी with the power of LinkedIn. So Archit, अभी कैसा चल रहा है? What's keeping you occupied? What are your future plans? कैसा चल रहा है लाइफ अभी?
Right, so along with practice हमने ये जो शुरू किया था 2019 में,
किस किस नाम से? What's the name?
the platform is called Thinking Bridge and we have about 40,000 learners on board with us, and we are training professionals, CA students and BCom graduates, MBAs in different fields like FP&A, audit, taxation, data analytics, Tableau, Excel, each and everything of the finance profession we have on our platform.
Thinking Bridge. Wow,
और उससे हम बच्चों को ट्रेन करके टॉप कंपनी में प्लेस कराने की हेल्प कर रहे हैं और साथ साथ इस काम के साथ साथ अपन अपनी सीए प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। तो जो मैं नॉलेज गेन करता हूँ क्लाइंट्स को हैंडल करके, वो मैं कोशिश करता हूँ कि स्टूडेंट्स को इम्पार्ट करी जाए रियल टाइम नॉलेज। और जितने लोग हमारे साथ थिंकिंग ब्रिज में जुड़े हुए हैं, all are industry experts working at the top places, तो वो आपको real time knowledge, real working environment वाली नॉलेज हम प्रोवाइड करते हैं और साथ के साथ हेल्प करते हैं आपको प्लेस कराएं इन the top company. तो अभी तो ये दो काम चल रहे हैं और इसी में एम्बिशन है कि इसको ग्रो करा जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा जाए और फील्ड्स को कैप्चर करा जाए अदर देन फाइनेंस, क्योंकि ये गैप हर फील्ड में है, चाहे वो इंजीनियरिंग हो चाहे वो कंसल्टेंसी हो।
बिल्कुल। तो ये सारा ऑनलाइन है या ऑफलाइन है?
Yes, now it is online and हाँ, तो हम live recorded.
Everything is online. So how can people reach out to you? Like, is there a website, any details that you want to give?
Yes, so the website is called thinkingbridge.in, www.thinkingbridge.in, and LinkedIn पे, YouTube पे, हर जगह हमसे कनेक्टेड हैं लोग। तो LinkedIn पे मेरे पर्सनल प्रोफाइल पे CA Archit Agarwal and YouTube पे भी अपना थिंकिंग ब्रिज का एंड CA Archit Agarwal का चैनल है।
राइट. सो आप प्रैक्टिकल स्किल्स, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के साथ साथ उनकी प्लेसमेंट में भी हेल्प कर रहे हैं।
Yes, and it is a free placement program for everyone.
और बहुत सारी टॉप कंपनीज हमारे साथ हायर करती हैं, India number 1 pharma companies, top banks, और साथ ही साथ बिग फोर्स की ड्राइव होती हैं, both for job as well as for articleship, and people come in equal number, post qualification, pre qualification, BCom graduates. तो बहुत हम स्टूडेंट्स को हेल्प करने की कोशिश कर रहे हैं। जो चीज़ें हमारे टाइम पे नहीं थी, कोशिश ये है कि वो हम प्रोवाइड कर पाएँ, और सब कुछ आपको बाय the experts मिल रहा है वहाँ पे।
बिल्कुल। Wow, that's really really amazing. Well दोस्तों, highly recommended, please do explore the possibility of upskilling yourself with the help of Archit, और because there are very few people who are doing it, और इसकी जरूरत है। आपकी थ्योरेटिकल नॉलेज और आपकी प्रैक्टिकल नॉलेज, इसमें बड़ा गैप तो है, whether you like it or not, and you must try and build that gap, and here is an individual who can help you bridge that gap, ताकि आप अपने प्रोफेशनल करियर में ग्रो कर सकें। और Archit, first of all, I mean, it was absolutely amazing talking to you. हम मिल पहली बार रहे हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल महसूस नहीं हो रहा कि हम पहली बार मिल रहे हैं। आपके साथ बहुत ही अमेजिंग कॉन्वर्सेशन हुआ और I am sure हमारी ऑडियंस को भी ये कॉन्वर्सेशन बहुत पसंद आया होगा। How was your experience of this conversation?
तो thank you so much first of all for inviting me Nitin ji. और आपके बारे में पूरी सीए फ्रेटर्निटी सालों से जानती है, तो it is an honour for me कि मैं आपके प्लेटफॉर्म पे आके अपनी कुछ चीज़ें शेयर कर पाया। और चाहे अध्ययन बुक्स हो, चाहे मतलब हमको तो इतनी मोटिवेशन मिली है हमेशा से कि जब हमको डाउट होता था कि भाई इस प्रोफेशन में क्या चीज़ें करने को मिलेंगी क्या नहीं होंगी, तो आपकी वीडियो से इतनी मोटिवेशन हमको हमेशा मिली है।
Thank you, thank you, thank you very much.
And it is a dream come true for all of us कि आज हम आपके साथ यहाँ बैठे हैं।
Thank you very much, you been very kind. और अर्चित, आपका क्या मैसेज है, कोई ऐसा आखिरी मैसेज आप देना चाहेंगे टू the audience जो इस सेशन को सुन रही है कि इसके end, towards the end of this session, what's going to be your last message to the audience?
So guys, एक ही चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ कि आजकल क्योंकि सोशल मीडिया से अवेयरनेस भी क्रिएट हुई है और साथ साथ बहुत सारे कन्फ्यूजन भी क्रिएट हुए हैं। इतनी सारी वीडियोस आती है, इतनी सारी रील्स आती है कि हमको जो हम कर रहे होते हैं उसी से बहुत डिस्ट्रैक्शन हो जाती है। तो I would just want to say कि आप जो कर रहे हो, अगर आप सीए प्रोफेशन का पार्ट हो तो आप बहुत अच्छी जगह पे हो। बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेनी कि इसमें क्या क्या चीज़ हमको मिलेंगी, कितने हमारे रेम्यूनरेशन रहने वाले हैं, क्या इस प्रोफेशन से हमारी ग्रोथ होगी नहीं होगी। This is one of the best profession of the country. सिर्फ 4 लाख सीएज हैं 140 करोड़ की जनता में। आप जब बोलेंगे तो 100 लोग बैठ के आपकी बात सुनेंगे और इस प्रोफेशन में आपको रेम्यूनरेशन तो मिलेगी ही मिलेगी, साथ में जो रिस्पेक्ट मिलने वाली है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट नहीं होना कि भाई यहाँ पे हमको चीज़ें मिलेंगी या नहीं मिलेंगी। You are at the best place and stay Committed to your profession, distract नहीं होना। अगर आप अभी चार्टर्ड अकाउंटेंसी परस्यू कर रहे हैं तो इसको कंप्लीट करिए। जॉब में भी आपको बहुत कमिटमेंट से काम करना है, डेडिकेशन से काम करना है। 10 साल बाद आप खुद कहोगे कि भाई इस प्रोफेशन ने इतना सब कुछ हमको दे दिया जिसके हम शायद लायक भी नहीं थे।
Absolutely, no doubt about that. Wow. Archit, thank you so very much. आपके साथ बहुत मजा आया बात करके।
Thank you,
और ये आखिरी मैसेज जो ये towards the end of this podcast आपने दिया कि there's a lot of knowledge on social media, but there is a lot of confusion and clutter as well. इस प्रोफेशन ये बहुत कुछ देगा आपको। तो आप अगर आप फेल हो रहे हैं, अगर आप परेशान हैं, तो ये समझ लीजिए कि फूल खिलेंगे और रोशनी होगी और आप प्राउड महसूस करेंगे, because both of us as CAs, we are confirming this to you. I've gone through a lot. I've failed multiple times. But आज जब मैं मुड़ के देखता हूं, every bit of that pain, that failure was absolutely worth it. और वो आपकी जिंदगी बनाता है। और जैसा मैंने शुरू में कहा, it's a marathon. Archit, thank you very much for coming here और enlightening us with your thoughts and your experience. आपने बहुत कैंडिड तरीके से अपना एक्सपीरियंस शेयर किया, अपनी बातों को रखा। It was absolutely amazing. Thank you so very much.
thank you so much for having me, Nitin ji, and see you again in the next podcast.
Thank you, thank you very much.